दोस्तों गाड़ी रहने वाली है Renault की ट्राइबल और ये इसका ना सेकंड बेस वेरिएंट होने वाला है जो कि आर एक्स एल के नाम से आता है, जिसकी प्राइस पड़ती है six point eight zero lakh ex showroom और ऑन रोड जाती है seven point six five lakh. अगर आप अपनी फैमिली के लिए एक सेवन सीटर कार ढूंढ रहे हैं और चाहते हैं कि सेफ्टी वगैरह भी कहीं से कॉम्प्रोमाइज ना होए तो आपको ये कार ना देखनी चाहिए, क्योंकि आपकी ये सबसे सस्ती सेवन सीटर कार में आती है जो कि फोर स्टार सेफ्टी आपको प्रोवाइड करती है। और सेकंड बेस वेरिएंट से ही आपको ये ब्लैक कलर देखने को मिलता है, जो कि आप देख ही रहे हो आजकल ब्लैक कलर बहुत चलन में चल रहा है, लोग ब्लैक कलर की गाड़ी ढूंढ रहे हैं। पहले ब्लैक कलर आपको second base variant base variant में नहीं मिलता था, लेकिन अब यहाँ देख लीजिए आपको Renault की triber में सेकंड बेस वेरिएंट से ही ब्लैक कलर देखने को मिलता है दोस्तों। और कुछ इस तरह की आपको यहाँ पे चाबी देखने को मिलती है जिसमें लॉक अनलॉक, सेंटर लॉकिंग वगैरह आपको सेकंड बेस वेरिएंट से ही देखने को मिलती है। हालांकि दूसरी चाबी आपकी नॉर्मल देखने को मिलेगी। कुछ इस तरह की फ्रंट प्रोफाइल है, वन पॉइंट सेवन मीटर की कुल चौड़ाई ऑफर करी जाती है। ग्रिल आपको यहाँ पे कंप्लीट मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है। फ्रंट में आपको कोई भी पार्किंग सेंसर और कैमरा वगैरह नहीं मिलता है दोस्तों। Renault की आपको यहाँ पे बैजिंग देखने को मिलेगी। जो लोअर ग्रिल है वो आपकी मैट ब्लैक फिनिश में है और जो स्किड प्लेट वगैरह है सब कुछ आपको यहाँ पे ना मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलता है। बम्पर वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे बॉडी कलर में ऑफर किया जाता है दोस्तों। लाइट सेटअप की बात करी जाए तो आपको यहाँ देख लीजिए हेलोजन बेस्ड पूरा सेटअप मिलता है, लेकिन आपका ये प्रोजेक्टर है और इधर आपका रिफ्लेक्टर बेस्ड है। तो और इंडिकेटर वगैरह सब कुछ आपको हेलोजन मिलता है। पायलट लैम्प भी हेलोजन में है, कोई भी डी आर एल नहीं मिलेगा, लेकिन क्रोम का आपको यहाँ एसेंट देखने को मिलता है। फॉग लैम्प वगैरह भी देख लीजिए, आपको यहाँ फॉग लैम्प भी ऑफर नहीं किया जाता है। तो कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट फ्रंट प्रोफाइल ऑफर करी जाती है। ये ऊपर आप देखेंगे तो वॉशर फ्लूइड की पोजीशन है, नॉर्मल वाले वाइपर्स है, एंटीना आपको यहाँ तार वाला ही मिलता है दोस्तों। रेन सेंसिंग का कोई भी सिस्टम आपको यहाँ नहीं मिलेगा। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे साइड प्रोफाइल देखने को मिलेगी। साइड प्रोफाइल से अगर आप देखोगे तो काफी लंबी ये गाड़ी आपको फील होती है, लेकिन इतनी लंबी नहीं है, थ्री पॉइंट नाइन मीटर की ही आपको ये गाड़ी देखने को मिलती है दोस्तों। बाकी एकदम ब्लैक कलर है तो कहीं पे भी आपको क्रोम का यूज देखने को नहीं मिलेगा। डोर हैंडल से लेकर आपके पिलर्स वगैरह सब कुछ आपको यहाँ ब्लैक कलर में मिलते हैं दोस्तों। पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ इंडिकेटर्स। इंडिकेटर आपको यहाँ पे प्लेस किए गए हैं आपके ये व्हील आर्चेस पे, और ओ आर वी एम आपको मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको इंडिकेटर नहीं मिलेगा। ओ आर वी एम ना आपका ऑटो फोल्ड फंक्शन के साथ नहीं आता है दोस्तों, आपको ये मैनुअली ही एडजस्ट करना पड़ेगा गाइस। बाकी ये देख लीजिए बॉडी कलर में डोर हैंडल्स है, इधर भी बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल्स देखने को मिलेंगे। साइड क्लैडिंग के नाम पे कहीं पे भी कोई भी क्रोम की स्ट्रिप या मैट ब्लैक फिनिश में स्ट्रिप आपको नहीं मिलती है। टायर्स की बात करें तो ये देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको टायर्स मिलते हैं। एम आर एफ के टायर्स है, टायर का साइज है चौदह इंचेस के है, one sixty five eighty R fourteen. आपको यहाँ पे अलॉयज देखने को नहीं मिलेंगे, आपको स्टील व्हील्स देखने को मिलेंगे और सिल्वर कलर में व्हील कैप्स ऑफर करी जाती हैं दोस्तों। फ्रंट में आपको डिस्क ऑफर किया जाता है, रियर में आएंगे तो रियर में आपको यहाँ पे ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको फ्यूल लिड देखने को मिलता है, टैंक कैपेसिटी आपको चालीस लीटर की देखने को मिलेगी। क्वार्टर पैनल कुछ इस साइज का आपको देखने को मिलेगा, साइज ठीक ठाक है क्वार्टर पैनल का, क्लॉस्ट्रोफोबिक वाली फीलिंग इतनी ज्यादा यहाँ नहीं आने वाली है।
रियर की बात कर ली जाए तो कुछ इस तरह से आप देख लीजिए, रियर प्रोफाइल ऑफर करी जाती है ब्लैक कलर में। आपको देखो ये गाड़ी सीरियसली में मुझे तो बहुत पसंद आ रही है, वो आपकी देखो अपनी चॉइस हो सकती है, लेकिन ब्लैक कलर मुझे बहुत पसंद आ रहा है। वाइपर डिफॉगर आपको यहाँ नहीं मिलेगा, हाई स्टॉप मॉडल मिलेगा, कोई भी आपको यहाँ पे ना स्पॉइलर वगैरह नहीं मिलेगा। टेल लाइट का सेक्शन आपको कंप्लीट यहाँ पे हेलोजन में देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि थोड़ा सा ना एक फेस लिफ्ट लाने की जरूरत है, जिससे कि जो टेल लाइट है, हेड लाइट है, थोड़े बहुत चेंजेस मुझे लगता है कंपनी को यहाँ लेके आने चाहिए। बाकी आपको triber की बैजिंग मिलेगी, Renault की बैजिंग देखने को मिलेगी, नीचे भी आपको Renault की बैजिंग मिलेगी। एक दो तीन, तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर ऑफर किए जाते हैं। जो बम्पर है आपका मैट ब्लैक फिनिश में ऑफर किया जाता है। इस किट प्लेट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे डिजाइन एलिमेंट देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ ये भी आपकी ना मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेगी। और यहाँ से देखेंगे तो अंडर बॉडी है और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी बढ़िया है, एक सौ बयासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस ये कार आपको ऑफर करती है। और यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं, दो लाइटें दी हैं आपको हेलोजन में नंबर प्लेट इल्यूमिनेशन के लिए। यहाँ पे आपको सेंसर देखने को मिलता है, अभी वो आपको मैं दिखाऊंगा दोस्तों। बाकी पीछे आपको कोई भी रिवर्स पार्किंग कैमरा वगैरह यहाँ नहीं मिलेगा दोस्तों। दूसरी तरफ आएंगे तो कुछ इस तरह से प्रोफाइल देखने को मिलती है, इधर भी आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह नहीं ऑफर किया जाता है। छत पे देखेंगे तो कोई भी आपको रूफ रेल देखने को नहीं मिलेगी। एंटीना वगैरह मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ आपको, नॉर्मल तार वाला मिलता है। और ये पोर्शन आप देख रहे हो थोड़ा सा पीछे उठा हुआ है क्योंकि ए सी के डक्ट आपको ना थर्ड रो में भी शायद मिलते हैं दोस्तों। ठीक, बाकी देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको एक्सटीरियर्स देखने को मिलता है गाइस। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। ये देखो सेंसर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, कुछ इस तरह से आपको बूट स्पेस मिलता है। सेवन सीटर वेरिएंट है, इसीलिए आपको यहाँ पे ना मात्र अस्सी लीटर का बूट स्पेस बन जाता है। लेकिन आप अगर आपकी फैमिली छोटी है तो आप इस सीट को ऐसे गिरा सकते हैं और ये दोनों सीटें आपकी नीचे गिर जाती हैं दोस्तों। और उसके बाद लगभग लगभग मान के चलिए साढ़े तीन सौ चार सौ के लीटर का आसपास का बूट स्पेस आपको यहाँ मिल जाएगा और आप ठीक ठाक सामान रख के कैरी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपका फैमिली बड़ी है तो आपको यहाँ पे ऊपर उठाना पड़ेगा, लेकिन बस प्रॉब्लम यही आ जाएगी कि जब आप इसको ऊपर उठा देंगे तो आप ना उसके बाद यहाँ पे लगेज वगैरह नहीं रख पाएंगे, तो बहुत ज़्यादा लगेज नहीं आएगा। आप इसको टैक्सी की तरह बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। टैक्सी वगैरह ऊपर लगेज कैरियर लगा देते हैं और यहाँ पे सवारी बैठा लेते हैं दोस्तों। बाकी यहाँ पे आपको कोई भी ग्रैब हैंडल वगैरह नहीं मिलता है, आपको ऐसे ही पकड़ के बंद करना पड़ेगा दोस्तों। एक बार ना गाड़ी के अंदर चलते हैं और अंदर चल के देखते हैं कि अंदर हमको क्या क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। उससे पहले डोर पैनल देख लीजिए, ये आपका ना मैट ब्लैक फिनिश में हैंडल देखने को मिलता है, ग्लॉसी नहीं है, मैट ब्लैक है। बाकी कुछ इस तरह से ब्लैक और क्रीम कलर में आपको डोर पैनल ऑफर किया जाता है। सारा कुछ आपको यहाँ पे हार्ड देखने को मिलेगा, सॉफ्ट पोर्शन आपको नहीं मिलता। ऑब्वियसली इस प्राइस रेंज में आपको सॉफ्ट पोर्शन कहाँ से मिलेगा। बाकी लेकिन कलर कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा सा है, काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन है। पावर विंडो के कंट्रोल्स है, फ्रंट की दो पावर विंडो कंट्रोल्स यहाँ पे है। रियर में एक बार अगर देख लिया जाए तो रियर में आपको देख लो यहाँ पे मैनुअल ही देखने को मिलता है दोस्तों। ठीक, तो ये तो आपको बियर करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे आपको ये स्पीकर्स की प्लेसमेंट मिलती है, दो स्पीकर्स ऑफर किए जाते हैं। इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह आपको यहाँ पे अभी अंदर चलता हूँ तो दिखाता हूँ। बाकी बॉटल होल्डर आपको मिलता है, अम्ब्रेला होल्डर आपको देखने को मिलता है। ओ आर वी एम्स के कंट्रोल आपको देख लीजिए मैनुअली ही ऑपरेट करने पड़ेंगे दोस्तों।
बाकी ड्राइवर सीट की बात करी जाए तो ड्राइवर सीट आपको देख लीजिए मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ऑफर करी जाती है और केवल टिल्ट एडजस्टमेंट आपको देखने को मिलता है। डुअल टोन में आपको फैब्रिक में अपहोल्स्ट्री ऑफर करी जाती है, ब्लैक और क्रीम कलर में, बेसिकली पीच कलर में देखने को मिलता है और कलर कॉम्बिनेशन आपको काफी प्यारा सा ऑफर किया जाता है और लंबर सपोर्ट वगैरह भी काफी बढ़िया आपको यहाँ ऑफर किया जाता है दोस्तों। बाकी फ्रंट में आपको दो हेडरेस्ट मिलते हैं, लेकिन एडजस्टेबल वाला सिस्टम आपको नहीं मिलता है गाइस। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूल लीड ओपनर है, एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच देखने को मिलेगा। ये रहा आपका हेडलाइट लेवलर, की होल की पोजीशन आप देख लीजिए। आपको यहाँ पे पुश बटन नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको मैनुअली ऑपरेट करना पड़ेगा। और बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे कंप्लीट डैशबोर्ड देखने को मिलता है दोस्तों। एक बार गाड़ी के अंदर बैठ लेते हैं। तो अंदर बैठते ही डैशबोर्ड पर नजर मार लीजिए, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे डैशबोर्ड देखने को मिलता है। डुअल टोन में आपको यहाँ पे डैशबोर्ड ऑफर किया जाता है ब्लैक और पीच कलर में, और इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको यहाँ नहीं मिलता है। टू डिन का इंटीग्रेटेड ऑडियो सिस्टम मिलता है, एफ एम, ब्लूटूथ, ऑक्स वगैरह सारी कनेक्टिविटी आपको ये सपोर्ट करता है। ये देख रहे हैं, ये सारा कनेक्टिविटी आपको मिलता है। यहाँ पे आपको ये स्विचेस देखने को मिलते हैं वॉल्यूम बढ़ाने कम करने के लिए, और ये आपका एफ एम ट्यून करने के लिए ऐसा आपको ये ये मिलते हैं दोस्तों, रोलर्स मिलते हैं, ठीक है। बाकी ए सी के वेंट्स हैं, सारा डैशबोर्ड आपको यहाँ पे हार्ड देखने को मिलेगा। इधर ए सी के वेंट्स, उसके किनारे किनारे क्रोम का यूज देखने को मिलता है। ये रहा आपका ओ आर वी एम के कंट्रोल, ठीक। बाकी स्टीयरिंग कॉलम की बात करी जाए तो आपको यहाँ पे फ्लैट बॉटम है, हॉर्न की प्लेसमेंट है, कुछ इस तरह से बजता है, कोई भी आपको कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं और ये केवल टिल्ट सपोर्ट के साथ आपको मिलता है। टेलीस्कोपिक सपोर्ट ये देख लीजिए आपको यहाँ नहीं मिलेगा दोस्तों। बाकी ये रहे आपके हेडलाइट्स के कंट्रोल और ये रहे आपके वाइपर्स के कंट्रोल, ऑटोमेटिक वाला सिस्टम नहीं है। आपको यहाँ पे एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, बीच में छोटी सी तीन इंच की आपको डिजिटल डिस्प्ले मिलती है। लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे R P M meter, right side में आपको यहाँ पे टेम्परेचर दिखाएगा और यहाँ पे आपको फ्यूल गॉज है और बीच में यहाँ पे छोटी सी है जो डिस्प्ले, सारी वार्निंग्स यहाँ दिखाता है और इस डिजिटल डिस्प्ले में बाकी सारी इन्फॉर्मेशन जो आपकी रियल टाइम में मिलती है वो दिखाता है दोस्तों। और अगर साइड से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको ये देखने को मिलता है। स्पोर्टिवनेस है इसमें, थोड़ा सा अच्छा लगता है ये। बाकी यहाँ पे आपको हैजार्ड की लाइट लॉक अनलॉक करने के लिए और ये आपका ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए, ठीक। और नीचे आपको मैनुअल ए सी देखने को मिलता है। ये देखो स्विच, ये आपके रोलर्स दे रखे हैं, कुछ इस तरह से आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। बाकी थोड़ा सा स्पेस, नीचे आपको एक बारह वोल्ट का सॉकेट, थोड़ा और space, five speed manual gear box, दो आपको कप होल्डर, थोड़ा और स्पेस, आर्म रेस्ट नहीं मिलता है। और ये देखो रियर के ए सी के वेंट्स का कंट्रोल भी यहाँ है आपके पास, फैन की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। मैनुअल आपको हैंड ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको वेंटी मिरर नहीं मिलेगा, इधर आएंगे तो इधर भी वेंटी मिरर नहीं मिलेगा। नॉर्मल वाले आपको I R V Ms हैं, केबिन लाइट आपको यहाँ पे एल ई डी में मिलती है। और ये ग्रैब हैंडल देख लीजिए, कुछ इस तरह से फिक्स ग्रैब हैंडल्स हैं। और ये रहा आपके सीट बेल्ट, हाइट एडजस्ट नहीं कर पाएंगे दोस्तों। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे ग्लव बॉक्स मिलते हैं और काफी डीप ग्लव बॉक्स मिलता है। और देख लो चश्मा रखना हो, डायरी वायरी रखना हो, पेन फंसाना हो, कुछ इस तरह से आप देख लो, ये सारा आपको ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। कूल्ड ग्लव बॉक्स नहीं मिलता है क्योंकि ऑब्वियसली सेकंड बेस है तो नहीं मिलेगा। फर्स्ट एड किट भी वहाँ रखी हुई है।
तो कुछ इस तरह से आपको ये पूरा फ्रंट का डैशबोर्ड पोर्शन देखने को मिलता है दोस्तों। ठीक है, कैसा लगा प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा। एक बार चलते हैं सेकंड रो में, वहां के सीटिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं। सेकंड रो का डोर पैनल एकदम सिमिलर आपको देखने को मिलता है मैट ब्लैक फिनिश में। इधर भी आपको सब कुछ सेम मिलेगा, डिफरेंस केवल इतना है कि यहाँ पे आपको एक चाइल्ड लॉक फीचर मिलता है और ये आपको मैनुअल कर दिया गया है। बाकी बॉटल होल्डर आपको मिलता है, अम्ब्रेला आप यहाँ नहीं रख पाएंगे। स्पीकर्स की प्लेसमेंट है लेकिन ये खाली है। बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको सेकंड रो का सीटिंग अरेंजमेंट देखने को मिलता है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में सीट्स हैं, तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको सीट बेल्ट और आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको यहाँ इस वेरिएंट में नहीं मिलता है और ना ही आपको कोई भी कप होल्डर वगैरह, आर्मरेस्ट वगैरह मिलेगा। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको यहाँ ऑफर किए जाते हैं दोस्तों और सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में फोल्ड हो जाती हैं। एक बार अंदर बैठेंगे तो पहले सिटिंग कंफर्ट की बात करी जाए तो आप देखो कितना लेग रूम आपको यहाँ मिलता है। थाई सपोर्ट भी सफिशिएंट आपको मिलता है और नी रूम तो देख ही रहे हो आप। बाकी यहाँ पे ना कोई पॉकेट वगैरह नहीं है, मैगजीन वगैरह रखने के लिए स्पेस नहीं मिलता है। बाकी ए सी के वेंट्स आपको देख लो यहाँ पे दे दिए गए हैं और यहाँ पे इनका कंट्रोल है दोस्तों फैन का। और सेकंड रो से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको एक कंप्लीट डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। लाइट आपको फ्रंट में दी गई है और थर्ड रो में भी कोई लाइट नहीं दी गई है, मतलब केवल एक ही लाइट आपको फ्रंट में दी गई है। सेकंड रो और थर्ड रो में कोई भी लाइट आपको ऑफर नहीं करी जाती है, तो ये थोड़ा सा सोचने की बात है। बाकी आप थर्ड रो में चलते हैं, एक बार वहाँ के सीटिंग अरेंजमेंट की बात करते हैं। और अंदर घुसने का तरीका है, आपको उधर से घुसना पड़ेगा। ठीक इधर से घुसना चाहते हैं तो आपको ये केवल सीटें स्लाइड होती हैं। मैं आपको चलो एक बार करके दिखाई देता हूँ। ये देखो, ये देख लीजिए, अगर आपको सिक्सटी साइड से घुसना है तो इतना स्पेस आपको मिलेगा। ये सीट पूरी टम्बल नहीं होती है। अब एक बार उधर चल के देखते हैं वो सीट टम्बल होती है कि नहीं होती है दोस्तों। ये देखो, अब इधर से क्या है, अगर इधर से मैं इसको गिराता हूँ, यहाँ से गिराने का ऑप्शन आपको मिलेगा। और ये देख लीजिए, इधर से ये सीट ना पूरी तरह से टम्बल हो जाती है, तो आपको घुसने में आसानी इधर से ही होगी। हालांकि बच्चे उधर से भी घुस सकते हैं, लेकिन बड़े बूढ़े जो है वो इधर से ही घुस पाएंगे। और थर्ड रो के सीटिंग अरेंजमेंट की बात करी जाए तो पहले देख लीजिए, आपको यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी स्प्लिट में है, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट है। यहाँ पे आपको कोई भी वो नहीं मिलता है, चार्जिंग पॉइंट वगैरह कुछ भी नहीं मिलता है, बस ये पेपर क्लिप होल्डर है दोस्तों। ठीक, और इधर देख लीजिए, यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से ये पेपर क्लिप होल्डर मिलता है। सीट बेल्ट आपको पीछे के दोनों पैसेंजर्स के लिए ऑफर करी जाती है। सीटिंग कंफर्ट की मैं क्या बात करूं दोस्तों, आप देखो इसमें बड़े आदमी नहीं बैठ पाएंगे। मैं सीट नहीं गिरा रहा हूं क्योंकि मेरे पैर एकदम से यहाँ फंस जाते हैं। बाकी अच्छी बात है कि थर्ड रो में यहाँ पे आपको ए सी के वेंट्स वगैरह यहाँ देखने को मिलते हैं दोस्तों, ये अच्छी बात है। और ग्रैब हैंडल भी आपको थर्ड रो में यहाँ ऑफर किए जाते हैं गाइस। तो थर्ड रो में बच्चे बैठ सकते हैं बड़े आराम से और उनको गर्मी की कोई टेंशन नहीं होगी। बस एक ही प्रॉब्लम है कि पीछे आपको कोई भी चार्जिंग पोर्ट वगैरह नहीं दिया है और ना ही आपको पीछे कोई रीडिंग लैंप दी है। ठीक है, तो एक यही थोड़ी सी मुझे प्रॉब्लम लगी, वरना बाकी सब तो एकदम ए वन क्लास है दोस्तों। अब एक चीज बची है इंजन, वो भी मैं आपको दिखाई देता हूँ गाइस। दोस्तों आपको इस कार में एक लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, थ्री सिलेंडर इंजन है। यहीं पे एक थोड़ी सी कमी रह जाती है, अगर इस कार में फोर सिलेंडर इंजन दे दिया जाए ना तो ये कार बहुत बढ़िया सेल करके दे सकती है। पावर फिगर की बात करी जाए तो इकहत्तर बी एच पी की पावर और छियानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क देती है। सोलह के एम पी एल की Mileage कंपनी क्लेम करती है, जो कि सेवन सीटर के लिए बहुत अच्छा क्लेम है।
बाकी वाटर फ्लूइड की आपको यहाँ पर पोजीशन मिलती है। ये रहा पाइप, कुछ इस तरह से आपका ये मैकेनिज्म देखने को मिलता है। और लेआउट वगैरह देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट लेआउट वगैरह देखने को मिलता है। और साउंड प्रूफिंग के नाम पे यहाँ पे भी देख लो आपको डैम्पिंग वगैरह प्रोवाइड करी गई है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आपकी Renault triber का second base variant R X L के नाम से आता है और ब्लैक कलर में क्या ही गजब लग रहा है। प्राइस पड़ती है seven point six five lakh on road Gwalior city में। ये कार आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा। इस कार से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और वीडियो देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।